आज मैं आपके लिए लाया हूँ coreldraw का बेसिक ट्यूटोरियल और इस ट्यूटोरियल के अंदर आप सब कुछ आऊँगा। मैं आपको केवल वही चीज़ें सिखाऊंगा जो इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं और इसके अंदर आप सारी ही चीज़ें डिज़ाइन कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक न्यू डॉक्यूमेंट लेते हैं। न्यू डॉक्यूमेंट के अंदर अगर हम प्रिंटिंग के लिए कोई फॉर्मेट डिज़ाइन कर रहे हैं तो हम यहाँ पे सी एम वाई के क्लिक करेंगे और यहाँ से अपने पेज को, साइज़ को, कौन सा हमें पेज चाहिए वो हम ले सकते हैं। ठीक है, जस्ट फिर ओके करेंगे। यहाँ पे आने के बाद आप लेफ़्ट साइड से भी, टॉप से भी, यहाँ से भी, बाद में भी पेज को अपने सेट कर सकते हैं या फिर आप मैनुअल भी सेट कर सकते हैं। ठीक है, पेज के जब आप स्टार्टिंग में आते हैं आपको यहाँ पे दिखती है एक यूनिट। यूनिट में आपको किस यूनिट में आपको डिज़ाइन करना है, आपको इंच चाहिए, मिलीमीटर चाहिए, सेंटीमीटर चाहिए या फीट में चाहिए। ठीक है, मैंने अभी इंच ले लिया है। अब जो स्टार्ट होते हैं हमारे मेन टूल से स्टार्ट करता हूँ क्योंकि आपको बेसिक नॉलेज टूल की होनी चाहिए। ये हमारा फर्स्ट जो टूल आता है हमारा पिक टूल। पिक टूल के अंदर हम शेप को या इमेज को मूव कराने के लिए यूज़ करते हैं। सेकंड आता है आपका शेप टूल। शेप टूल के अंदर हम जितनी भी शेप यूज़ करेंगे उसको रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए शेप टूल का यूज़ करते हैं। ठीक है, उसके बाद मैं डायरेक्ट आपको ले जाऊंगा ये तीन शेप के अंदर जो हमारी कंटिन्यूसली यूज़ होती हैं। ठीक है, और फिर आता है आपका टेक्स्ट जो आपके टेक्स्ट के लिए यूज़ होगा, एक ट्रांसपेरेंसी। ठीक है, यही टूल केवल आप सीख लेंगे तो आपको कंप्लीट कोर्स अच्छे से आ जाएगा। मतलब आप कुछ भी डिज़ाइन कर पाएंगे। आप देखेंगे तो आप देख, जान पाएंगे कि हाँ सच में इन्हीं टूलों से ही सारा कुछ डिज़ाइन होता है। ठीक है, आप यहाँ पर देखेंगे तो कलर पैलेट है। पैलेट जो है आपके कलर यूज़ करने के लिए होगी और जो ये ऊपर की तरफ आपको ये बार दी हुई है, ये ऊपर की बार में आपकी सारी प्रॉपर्टीज़ आती रहेंगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक शेप टूल लेते हैं हम, रेक्टेंगल टूल। अब रेक्टेंगल टूल को अगर हम, हम ड्रैग करके हटते हैं तो हम ये देखिए ये शेप मेंटेन करते हुए नहीं आता, हम किसी भी शेप में इसे रख सकते हैं। अदरवाइज अगर हम कंट्रोल के साथ इसे ड्रैग करते हैं तो ये एक पर्टिकुलर रेक्टेंगल शेप में ही हमारा ड्रॉ होगा। ये सभी शेप के लिए इसी तरह से वर्क करेगा। आपको कंट्रोल के साथ अगर करेंगे तो परफेक्ट एकदम शेप आएगी, अदरवाइज आप जिस भी तरह की शेप चाहते हैं। अगर हमें कोई अलग शेप चाहिए तो हम गैस कीजिए कि मैंने कि इसकी विड्थ ले ली है दो और इसकी हाइट ले ली है मैंने छः, तो ऐसी कंडीशन में आपके ये देखिए दो बाय छः का आ जाएगा। अगर आपका ये लॉक नहीं है तो अगर आपका ये हमने लॉक कर दिया है, लॉक करने के बाद अगर आप इसके साइज को चेंज करेंगे, जैसे कि मैं इसको तीन कर देता हूँ, तो तीन करने पे जब ये लॉक होगा तो ये हाइट को ऑटोमेटिकली साइज को इंक्रीज कर देगा। ठीक है, इससे हमारे क्या होता है कि शेप कहीं डिस्टर्ब नहीं होती है। अब हम एक रेक्टेंगल लेते हैं। रेक्टेंगल लेने के बाद अब हम शेप टूल लेते हैं। शेप टूल लेने के बाद ये देखिए चारों जो इसके पॉइंट्स हैं, कॉर्नर्स हैं, चारों डॉट दिखाए हुए हैं ब्लैक कलर में। अगर हम इसे नीचे को ड्रैग करते हैं तो ये सारे ही कॉर्नर्स को राउंड कर देता है, ठीक है। अगर हमें सेपरेट एक सिंगल कंट्रोल जेड करता हूँ, अगर हमें केवल एक टॉप ये वाला चाहिए तो हम जस्ट इस पर क्लिक करेंगे, ये सिलेक्ट हो जाएगा और जब ड्रैग करेंगे तो वन साइड का ही कॉर्नर राउंड होगा, ठीक है। और अगर अब हमें अब डिफरेंट टाइप की चीज़ें बनानी है तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, इसको कर्व करना होता है शेप को। तो शेप को कर्व करने के लिए आप इसको शेप को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल के साथ क्यू करेंगे तो ये कर्व हो जाएगा। अब इस कंडीशन में हम शेप टूल को यूज़ कर पाएंगे, इसको मतलब इसकी पूरी शेप को हम डिस्टर्ब कर सकते हैं या आप रीडिज़ाइन कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ आप डबल क्लिक करेंगे तो डॉट आ जाएंगे और वापस किसी डबल क्लिक डॉट पर डबल क्लिक करेंगे तो वो हट जाएगा। इससे क्या होता है, हम कई कई जगह ये शेप डिफरेंट डिफरेंट टाइप से आप बना सकते हैं किसी भी शेप को, ठीक है। अब सेकेंडरी चीज़ आती है, अब ये अगर हमारी लाइन है, हम जस्ट एक सिंगल क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए ये ब्लैक डॉट इस तरह का आएगा। जब ये इस तरह का आएगा तो इसकी प्रॉपर्टी जो ओपन होंगी वो ये दिखाएगा कि ये कर्व करना है आपको या किस तरह से वो करना है। तो अगर आप ये कर्व नहीं है तो ये कर्व का ऑप्शन देगा, और अगर ये देखिए मैं कर्व कर देता हूँ, इसे पहले कर्व कर दिया तो ये एक दो लाइन, ये दो एरो दिखा देगा, जिससे आप इसे मूव करके अप एंड डाउन करके इसकी शेप को मूव करके डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपकी ये शेप कर्व है तो अगर आप इस पर अब क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे स्ट्रेट लाइन के लिए आपको बताएगा, जस्ट आप क्लिक करिए स्ट्रेट हो जाएगी, ठीक है। शेप टूल में अब हमें शेप टूल में अगर कलर को फिल करना है तो कलर को फिल करने के लिए सिंपल आप जाएंगे और लेफ्ट क्लिक दबाएंगे, लेफ्ट क्लिक करने पे कलर इसके अंदर फिल होगा। और अगर हमें इसका बॉर्डर कलर, ये देखिए ब्लैक बॉर्डर कलर में ये जो ब्लैक कलर है, अगर इसमें राइट क्लिक करूंगा, राइट क्लिक करने पे इसका बॉर्डर फिल हो जाएगा आपका रेड कलर से, ठीक। उसके बाद बॉर्डर की प्रॉपर्टी आप यहाँ पे जाएंगे तो ये देखिए यहाँ से आप इसकी बॉर्डर की प्रॉपर्टीज, ये बॉर्डर का साइज बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं जितना भी आपको चाहिए। तो आप नीचे जाएंगे, बॉटम में आप देखेंगे कलर की प्रॉपर्टी है, ये कलर के लिए है, ठीक है। इस पर डबल क्लिक करने के बाद यहाँ कलर की प्रॉपर्टीज ओपन हो जाएगी। इस कलर की प्रॉपर्टीज में क्या होता है, आपने कलर पे कलर व्यूज में जाएंगे, कलर व्यूज में ये और शेड्स आ जाएंगी, वो शेड्स आप यहाँ पे यूज कर पाएंगे इजीली, ठीक है। यहाँ पर आपने यूज कर लिया। सेकंड आता है आपका ग्रेडेशन देना अगर, तो ग्रेडेशन के लिए ये थर्ड वाला पॉइंट को आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए ग्रेडियंट हो गया है कलर, ठीक है। अब इस तरह से ग्रेडियंट करना है आपको, या फिर अगर मैं इसे यहाँ से आपको ये देखिए ये इक्लिप शेप कलर में बीच से मतलब ये वाइट कलर हो गया और यहाँ से आपका डार्क कलर हो गया साइडों से, वो यहाँ से भी आप कलर यहाँ पे ये देखिए सेट कर पाएंगे। इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से इस तरह से ये ग्रेडेशन बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है।
सेकेंडरी इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के यहाँ पे पैटर्न वगैरह यूज़ होते हैं, ठीक है। और इसे मैं अब ओके कर देता हूँ, ये हो गया। अब आपको सिंपल अगर आपको ग्रेडेशन डालना है किसी चीज़ में, अब मैं इसे एक हटा के दोबारा से शेप लेता हूँ, इसका आपको शॉर्टकट बताता हूँ। जस्ट आपको जी प्रेस करना है, जी फॉर ग्रेडेशन, ठीक है। आपका ये ऐसे दिख जाएगा। आप यहाँ से जाइए, ड्रैग कीजिए और जस्ट क्लिक करके छोड़ दीजिए, देखिए आपका ग्रेडेशन आ गया। सिंपल है, जी फॉर ग्रेडेशन, ठीक है। अब यहाँ से आप ये देखिए जो ब्लैक कलर है, या तो आप यहाँ से कलर लेंगे, प्लेट से लिए और यहाँ पे लाके मैंने इसके ऊपर जस्ट छोड़ूंगा तो ये देखिए ये कलर चेंज हो गया। अब मेरे को दूसरा कलर फिल करना, मैं येलो ले लेता हूँ। येलो लेके मैं यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया तो यहाँ से ये, ये ग्रेडेशन हो गया। अब आपको इसके अंदर भी अगर कोई और ज़्यादा ग्रेडेशन चाहिए तो आप उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पैटर्न मेंटेन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैं जस्ट प्लस का ये देखिए सिंबल आ गया है, यहाँ छोड़ेंगे तो ये ऐड हो जाएगा। अब और कोई ऐड करना है, ये देखिए यहाँ पे जाऊँगा मैं छोड़ूंगा तो उतने ही आप ग्रेडेशन बना सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के गोल्डन शेड, सिल्वर शेड और डिफरेंट टाइप के यूज़ कर पाएंगे आप। अब जस्ट इस पर मैंने छोड़ दिया, अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा इमेज पे, अब जस्ट जी प्रेस करूँगा तो मेरा वापस आ गया। अब यहाँ पे भी देखिए ऊपर भी जो प्रॉपर्टी मैंने नीचे से दिखाई थी आपको, यहाँ पे भी आ जाती है। आप इस पे क्लिप वाले पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये सर्कल सर्कल इसके बना देगा, ठीक है। ये चीज़ यूज़ कर पाएंगे। अगर आपको इसको नन फिल करना है, इसमें कोई कलर फिल नहीं करता है, तो यहाँ से आप क्लिक कर दीजिएगा, ये सब कलर हट जाएंगे। ये ऊपर ये कलर को हटाने के लिए है, ब्लैंक कलर हो जाएगा, ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, मतलब इसमें अब कोई कलर नहीं है। फिलहाल जो मेन टूल है, मैंने आपको इन टूलों के बारे में बता दिया। शेप टूल हो गया है, पिक टूल हो गया है, आपकी शेप्स हो गई हैं। इन्हीं टूलों से आप इजीली कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं, ठीक है। अब आपका मैं एक इसके अंदर शॉर्टकट और बता देता हूँ जो यूज़ होगा बहुत ज़्यादा आपका। मैंने ये जस्ट सर्कल कंट्रोल करके एक सर्कल ड्रॉ कर लिया है। अब देखिए मैं इस सर्कल को बाहर रखता हूँ, इस शेप को यहाँ रखता हूँ, इनके बॉर्डर को बढ़ा लेता हूँ मैं यहाँ से दोनों को। अगर आपको सिलेक्ट करना है सारे ही तो शिफ्ट के साथ जिन जिन पे क्लिक करेंगे आप वो सिलेक्ट हो जाएंगे। अब बॉर्डर को मैं थोड़ा सा इसलिए बढ़ा रहा हूँ जिससे कि आपको इजीली दिख पाए। ये देखिए सबसे पहले मैंने सर्कल को सिलेक्ट करा, फिर रेक्टेंगल को सिलेक्ट किया। अब अगर मुझे सेंटर करना है तो सी केवल मैं दबाऊंगा। सबसे इसकी की जो है बहुत शॉर्टकट की बहुत ही सिंपल है। सी दबाऊंगा तो सेंटर में होगा हॉरिजॉन्टल। मैं इसकी शेप को थोड़ा सा ऐसे जिससे आप समझ पाएंगे अच्छे से। ये देखिए अगर मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ तो अब मैंने यहाँ से दबाया सी, तो ये देखिए यह इस इस शेप के सेंटर में आ गया। यहाँ पे सेंटर का मतलब है कि इसकी पोजीशन के सेंटर में। अब ये हॉरिजॉन्टली सेंटर है और अगर इससे सिलेक्ट करके ई दबाता हूँ तो ये वर्टिकली सेंटर है, ठीक है। अब अगर मुझे इस शेप को इसके टॉप से मिलाना है तो शिफ्ट के साथ इस सर्कल कैसे करूँगा तो टी करूँगा टॉप, बी करूँगा बॉटम, आर करूँगा राइट, एल करूँगा लेफ्ट। ये आपके ज़्यादा यूज़ होंगे जब आप कोई डिज़ाइन करेंगे, यही आपके यूज़ होंगे, इसलिए मैंने आपको ये बताया है। अब जस्ट मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ। अगर आपको गैस कीजिए कि कोई शेप है उसके जस्ट कॉपी करनी है, अगर आप कंट्रोल डी करेंगे कॉपी कर पाएंगे तो ये देखिए जस्ट इसके ऊपर आ जाता है ऐसे। तो उसके आपको क्योंकि डिज़ाइन के लिए चाहिए तो एकदम एक्यूरेसी चाहिए, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, इस पर सिलेक्ट करेंगे शेप को और यहाँ पे आप ये देखिए कॉपीज़ भी डिफाइन कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे एक शेप रखता हूँ, अगर मुझे इस शेप के साइड में, राइट साइड में, ये देखिए यहाँ से अगर मैं राइट पे क्लिक कर देता हूँ, ये यहाँ पर देखिएगा राइट में क्लिक कर देता हूँ तो ये राइट में उसकी जितनी कॉपी मैं डालूंगा, मैंने दो डाली और अप्लाई किया तो ये दो कॉपीज इसकी बना देगा, ठीक है। अब मैं इन कॉपीज को हटा देता हूँ। अब अगर मेरे को इसके जस्ट ऊपर ही चाहिए तो मैं यहाँ पे सेंटर पे क्लिक करूँगा और मैं अभी फ़िलहाल एक कॉपी बनाता हूँ, अप्लाई करूँगा, इसके जस्ट एकदम ऊपर ही इसकी एक सिंगल कॉपी आ जाएगी। तो मैं अब एक आपके लिए एक डिज़ाइन कर देता हूँ। देखिए ये मैंने आपको आपके लिए सिलेक्ट करा हुआ है, ये मैं अब डिज़ाइन करूँगा तो आप सम, अच्छे से समझ पाएंगे कि क्यों मैंने बताया कि केवल इन्हीं टूलों से आप सारा ही डिज़ाइन कर पाएंगे, कुछ भी डिज़ाइन कर पाएंगे। आप इस डिज़ाइन को करने के लिए सबसे पहले एक रेक्टेंगल लेंगे। अब मैं कंट्रोल के साथ इसे ड्रैग करूँगा, ये मेरी एक शेप ड्रॉ हो गई है, ठीक है। और अब मैं इसके अंदर फ़िलहाल एक वाइट कलर ले लेता हूँ, या फिर चलिए मैं थोड़ा सा डिफरेंट ले लेता हूँ जिससे आपको पता लग जाए कि कलर फिल हुआ है हमारा। ये मैंने एक कलर ले लिया। अब इसमें मैं सबसे पहले देखिए डिज़ाइन क्या करता हूँ, इसमें मैं सबसे पहले इस वाली शेप को ड्रॉ करूँगा, ठीक है। इस शेप के अंदर आपकी ट्रांसपेरेंसी भी है और कलर फिल करना भी है। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, सिंगल एक यहाँ पे मैंने एक कॉपी बनाई, क्लिक करा, एक मेरी डुप्लीकेट कॉपी इसके ऊपर आ गई है, मैंने इसको साइड से स्ट्रेच करके यहाँ पे छोड़ दिया। अब क्योंकि ये मेरा कर्व नहीं है, मैंने शेप टूल लेता हूँ, ये शेप टूल लिया मैंने। अब ये क्योंकि कर्व नहीं है, कंट्रोल क्यों नहीं किया हुआ है, तो ये इसके इस तरह से एंगल आएंगे। अब क्योंकि मुझे इसको रिकंस्ट्रक्ट करना है शेप को, तो इसलिए मैं इसे कंट्रोल क्यू करूँगा। कंट्रोल क्यू करने के बाद ये अब मैं कंस्ट्रक्ट कर सकता हूँ। चाहूँ तो मैं इस पर यहाँ पे डबल क्लिक करा, यहाँ पे एक डॉट आ गया, अब इस क्लिक को डबल क्लिक करूँगा तो ये हट गया डॉट, ठीक है। अब मेरी शेप बन गई। अब मैं यहाँ पे एक सेंटर से क्लिक करूँगा, जस्ट आपको देखते जाना है कि कहाँ कहाँ पे कॉर्नर्स बने हुए हैं। वो ये देखिए मैंने एक कॉर्नर और कर दिया। अब मैंने एक यहाँ से कॉर्नर को शिफ्ट करूँगा तो यहाँ से मैं इस तरह से हटा सकता हूँ। अब मैं इस शेप को यहीं पे सिलेक्ट करके इन दो कॉर्नर्स को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट कर लिया, अब ये दोनों कॉर्नर्स को मैं जस्ट ऊपर को ड्रैग करूँगा। अगर शिफ्ट के साथ जाएंगे आप तो बिल्कुल अच्छे से ऊपर शिफ्ट कर पाएंगे, ठीक है। ये आ गया अब आपका कलर। अब मैं इसके अंदर ये सिलेक्ट करता हूँ। अब ये देखिए, ये मैं कलर लेफ्ट क्लिक करा, ये कलर फिल हो गया। राइट, अब देखिए इसके अंदर ये बॉर्डर ब्लैक आ रहा है, तो इस बॉर्डर को सबसे पहले हटाइए, ठीक है, ये हट गया। अब यही वाली शेप हमारी डिज़ाइन हो गई। अब आप देखेंगे गौर से तो यहाँ पर एक ट्रांसपेरेंसी है जिसके अंदर एक और शेप दिख रही है आपकी, ठीक है, उसकी <clears throat> और बकाया ट्रांसपेरेंसी के अंदर से आपको देख रहे हैं ना इमेज भी दिख पा रही है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, एक अप्लाई करूंगा मैं यहाँ से, डुप्लीकेट कॉपी करी। अब मैं जस्ट अंदर को इसे इमेज को दबाऊंगा, ठीक है। अब ये दो शेप बन गई, पर अभी ट्रांसपेरेंसी ना होने की वजह से मुझे दिख, आपको दिख नहीं पाएगी। अब मैंने इन दोनों शेप को सिलेक्ट करा। अब मैं यहाँ पे ये देखिए ट्रांसपेरेंट टूल पे जाऊंगा, क्लिक करा, ठीक है। क्लिक करने के बाद अब आपके ये क्लिक करने के बाद तुरंत आपका यहाँ नहीं होगा, यहाँ पे आपकी ये ट्रांसपेरेंसी के ऑप्शन आएंगे कि आपको किस तरह का चाहिए। तो मेरे को चाहिए सेकंड वाला। सेकंड वाला जो होता है ये पूरे ही इवन कलर में आपको ट्रांसपेरेंसी देगा। अब मुझे इसकी ओपेसिटी भी बहुत ज़्यादा, यानी इस ट्रांसपेरेंसी जो है बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, थोड़ी सी कम चाहिए। तो थोड़ी कम करने के लिए आप यहाँ से सिलेक्ट करके जो इसकी ओपेसिटी हो उसको अप और डाउन कर सकते हैं, ठीक है। ये कर लिया। अब सेकंड मैं दोबारा से, मैं पहले सारे ही डिज़ाइन कर लूँगा जो शेप से डिज़ाइन किया हुआ। अब मैं वापस इस शेप पे जाऊँगा, वापस एक कॉपी इसकी जनरेट करूँगा। अब ऊपर से पकड़ के देखिए मैं ब्लैक वाला ड्रॉ करूँगा, तो अब मैं इसे जस्ट नीचे ले जाऊँगा, ठीक है, ये नीचे ले गया। अब मैं इसे ब्लैक फिल कर लेता हूँ और साथ में इसका बॉर्डर जरूर हटाऊंगा, ठीक है। बॉर्डर हट गया है अब इसका। अब देखिए ये एक शेप ये तैयार हो गई है। अब इस पर वापस अब मेरे को इस वाले ब्लैक को सिलेक्ट करता हूँ, इसकी एक और कॉपी बना लेता हूँ राइट साइड से। अब मैं जस्ट इसको यहाँ से ड्रैग करूँगा और ऊपर की ओर को उठा दूंगा, ठीक है। ये देखिए बन गया। इसके अंदर भी मैं एक कलर फिल कर लेता हूँ। ये लीजिए मैंने कलर फिल कर लिया। अब फिर कंट्रोल क्यू कर दूंगा मैं, कंट्रोल क्यू करके रिकंस्ट्रक्ट किया। अब मैंने पिक टूल लिया, वो सॉरी, अब मैंने शेप टूल लिया और शेप टूल से इस कॉर्नर को आगे को बढ़ा दूंगा। शिफ्ट के साथ अगर दबाएंगे तो आप इजीली आगे जा पाएंगे, ठीक है। इसे थोड़ा सा इस वाले पॉइंट को सिलेक्ट करके मैं पीछे ले जाता हूँ, ये हो गया। अब देखिए, अब ये चीज़ सारी ड्रॉ हो गई। अब इसके पीछे एक ये ट्रायंगल देख रहे हैं आप, अब इसको ड्रॉ करेंगे हम। इसको ड्रॉ करने के लिए अब मैं डायरेक्ट एक सिंपल सा ये वापस रेक्टेंगल ले लेता हूँ, इसे ड्रॉ करता हूँ, सही है। अब इसे, अब देखिए यहाँ पे मैंने जो शॉर्टकट बताए थे क्यों यूज़ होते हैं। अब इस क्लिक, इस शेप को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। अब मुझे इसके पैरेलल चाहिए एकदम, तो मैंने इस शिफ्ट दबा के इस वाले राइट साइड इस वाली शेप को क्लिक किया और टी से करा। टी करने पे टॉप से मिल गया और एल करने से लेफ्ट से मिल गया ये, ठीक है। अब इसके अंदर मैं कलर फिल कर देता हूँ। अब मैं इसके अंदर डार्क कलर फिल करने के लिए क्या करूँगा, अब मुझे क्योंकि ये रेड का बहुत डार्क है तो मैरून सा कलर आ जाएगा इस पर। किसी भी शेप, किसी भी कलर पे अगर आप थोड़ा सा क्लिक करने के बाद स्टे करेंगे तो आपको कलर की प्लेट खुल के आ जाएगी, जिसके अंदर बहुत सारे ग्रेडेशंस होंगे या कलर की रेंज होगी, ठीक है, आप सिलेक्ट कर पाएंगे इजीली। अब ये कलर की रेंज सिलेक्ट हो गई। अब इसका मैं बॉर्डर हटा देता हूँ, ये ऊपर से आके मैंने राइट क्लिक करके बॉर्डर हटा दिया, ठीक है। अब देखिए इसमें ये एक ट्रायंगल शेप जा रही है, क्योंकि ये देख आप ये गौर से देखेंगे ना, ये इस साइड से जा रही है, जिससे कि ये फ्लैप एक फोल्डर टाइप का देना है। तो मैं सिलेक्ट करूँगा, अब दोबारा से कंट्रोल क्यू करूँगा जिससे कि ये कंस्ट्रक्ट कर सकूँ इसे। अब मैं ये वाले पॉइंट को बढ़ा दूंगा आगे की ओर, ठीक है, बस इतना ही करना था। अब देखिए इस शेप को अगर हमें नीचे की ओर ले जाना है, क्योंकि ऊपर है, तो अब इसके अंदर क्या करेंगे, कंट्रोल के साथ पेज अप और पेज डाउन अगर आप क्लिक करेंगे तो ये पेज नीचे और ऊपर इसकी आपको वन बाय वन लेयर और ऊपर आप ला पाएंगे। अगर शिफ्ट के साथ करेंगे पेज डाउन तो ये बिल्कुल पीछे चला जाएगा इमेज, जो ये शेप है बिल्कुल पीछे चली जाएगी। और शिफ्ट के साथ पेज अप करेंगे तो ये फ्रंट पे आ जाएगी। मैंने जो अपनी कीज़ हैं वो चेंज की हुई हैं, मैंने एरो के साथ इसको कंट्रोल किया हुआ है, तो मैंने कंट्रोल पेज डाउन करूँगा तो ये देखिए वन बाय वन जाएगी, ठीक है। अब मैं यहाँ तक पहुँच गया हूँ। आप अपना पेज अप और पेज डाउन यूज़ कीजिएगा कंट्रोल के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे आप ये देखिए ये सिंपल ये शेप तैयार हो गई है। अब इसके अंदर एक शेप और हमें ड्रॉ करनी है, ये येलो वाली। तो इस येलो को शेप को ड्रॉ करने के लिए मैं ये रेक्टेंगल टूल लेता हूँ, इसको जस्ट ऐसे ड्रॉ करता हूँ और इसमें कलर कर लेता हूँ मैं येलो फिल और इसके बॉर्डर को हटा देता हूँ। अब देखिए, अब इस शेप को बनाने के लिए सबसे, अब हमें कोई इस शेप को बनाने के लिए हमें इसको कंट्रोल क्यू भी करने की जरूरत नहीं है। अब आप इस शेप पे आएंगे, इस शेप को सिलेक्ट करने के बाद जब डबल क्लिक करेंगे तो ये देखिए सर्किल से बने हुए आ जाएंगे, इसमें राउंड वाले जो ये दे देगा, ठीक है। तो आपको ये वाला सिलेक्ट करना है, नीचे वाला या ऊपर वाला कोई सा भी आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर मैं नीचे से शिफ्ट करके इस तरह से शिफ्ट करता हूँ इसे, तो ये देखिए ये इजीली इसी शेप में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। अब हमारी ये बन गई। अब आप इसको गौर से देखिए, हल्का सा ग्रेडेशन दिया हुआ है। तो अब ग्रेडेशन डालने के लिए क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, अगेन जी दबाना है, ग्रेडेशन आ गया। अब ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे आप तो येलो ऊपर आ गया है, वाइट वाले पोर्शन पे हम ऑरेंज फिल कर देंगे हल्का सा, ये देखिए। अब इसकी पोजीशन को आप इस तरह से यहाँ से सेट कर पाएंगे। ये हो गया, ये आपकी ये वाली शेप भी ड्रॉ हो गई है, यहाँ पे भी आ गया है। अब हमारा बाकी क्या बचता है, अब आप इमेज बचती है। अब, अब हम इमेज लेते हैं, ये रही इमेज, यहाँ पे लाए, इमेज ड्रॉप की हमने। अब देखिए इस इमेज को मुझे अगर अब सेट करना है तो मैं यहाँ पे से एक बार रख के एक इसका अलाइनमेंट देख लेता हूँ कि मुझे कितनी चाहिए। मुझे यहाँ तक चाहिए, जिससे कि मेरा पूरा हाउस ये यहाँ से मैं रख के देख ले रहा हूँ, अंदाजन ले लेते हैं हम कि यहाँ तक फुल हो जाएगा, ठीक है। अब जस्ट इसको मेरे को लेना है। अब इसके अंदर इमेज को, क्योंकि इसकी विड्थ देखिए कितनी ज़्यादा है, ठीक है। आप चाहें तो इसे सिलेक्ट करके शेप टूल लेके इसकी इमेज को यहाँ, विड्थ को यहाँ से भी कम कर सकते हैं, पर इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। इसको बचने के लिए हम इसमें यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, पावर क्लिप यहाँ पे ऑप्शन आएगा, राइट क्लिक करने के बाद पावर क्लिप, और इस शेप, जिस शेप के अंदर चाहिए उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये देखिए इसके अंदर पावर क्लिप हो चुका है। अब इसे वापस, अब ये टॉप से क्योंकि मिला हुआ नहीं है, ठीक है, ये मिला हुआ नहीं है तो इसमें यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे जाएंगे एडिट पावर क्लिप, टॉप पे ही दिखाया हुआ, एडिट करा। अब एडिट करने पे ये इस तरह से दिखा देगा। अब आपको जस्ट ऊपर को ड्रैग करना है और जब अलाइन हो जाए और यहाँ से लेफ्ट साइड में ये फिनिश का ऑप्शन दिया हुआ है, फिनिश कर दीजिए। आपका ये देखिए इमेज तैयार हो गया। यहाँ पे ये अब आपका पूरा डिज़ाइन तैयार हो गया। एक चीज़ और बता देता हूँ, कभी-कभी हमें क्या होता है इस इमेज को बाहर निकालना है तो कैसे करना है कि कुछ और इमेज डालनी है कुछ, तो जस्ट यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और एक्सट्रैक्ट कर देंगे इसे। अब ये देखिए बाहर आ चुकी है इमेज, ठीक है। अब इसके अंदर जितने भी आप पावर क्लिप डाली हुई होंगी ना सब आ जाएगी। मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ, ये वापस उसी पोजीशन में ले आते हैं। ये, ये हमारा डिज़ाइन हो गया। अब इसके अंदर मैं आपको एक टूल इसके अंदर जो यूज़ नहीं हुआ, मतलब एक प्रॉपर्टी यूज़ नहीं हुई, उसे मैं एक अलग से डिज़ाइन कर लेता हूँ। तो इसके लिए मैं यहाँ से ये मैंने एक रेक्टेंगल डिज़ाइन किया। अब मान लो मैंने यहाँ पे एक शेप को रखा, तो मैं शिफ्ट के साथ पहले इसे सिलेक्ट करूँगा, क्योंकि मुझे इस शेप को शिफ्ट के साथ ऊपर पीछे वाली इमेज के साथ वो अलाइन करना है, तो मैं इसे टी प्रेस करूँगा तो ये टॉप से मिल गया। अब राइट से मिलाना है तो आर प्रेस के मैंने राइट से मिल गया, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे एक कर्व शेप देना है, जिससे कि आपको मैं कर्व भी सिखा पाऊँ कि कर्व कैसे करनी है। तो अब इसे सिलेक्ट करके मैंने कंट्रोल क्यू किया, अब ये शेप इस तरह से होगी। अब मैंने जस्ट यहाँ से एक इस वाले, इस वाले डॉट को मैंने डबल क्लिक किया, ये एक ट्रायंगल शेप में कन्वर्ट हो गया, ये ट्रायंगल आ गया। इसके अंदर मैं एक कलर फिल कर लेता हूँ, कलर भी मैं यही वाला फिल कर लेता हूँ, ये आ गया, ठीक है।
अब इस शेप को मुझे यहाँ से, मुझे अब इस वाली लाइन को, ये वाला जो इसकी लाइन है, इसे कर्व करना है, तो मैं यहाँ जस्ट क्लिक करूँगा, ये कर्व शेप की पोजीशन में आ जाएगा, एरो आ जाएंगे। अब मैं इसे कर्व कर पाऊँगा। ये देखिए इस तरह से आप कर्व करके ये, ये आपका एक नई चीज़ यहाँ पे मैंने ऐड कर दी, जिससे कि आपके सारे लगभग सारे ही टूल इसमें मैंने यूज़ कर लिए। ये आपका पूरा आ गया, ठीक है। अब, अब हमारा आता है ये, ये देखिए ये सर्कल है, इसको सर्कल को भी जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है, कंट्रोल के साथ आप ड्रैग करेंगे तो ये हमारी शेप तैयार होगी। अब इसके अंदर भी हमें क्या करना है, इस पर सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल वो सॉरी सिलेक्ट करने के बाद हमें जी दबाना है, जी प्रेस करने के बाद यहाँ से ड्रैग करेंगे, ड्रॉप करेंगे, ड्रैग करेंगे और यहाँ से कलर पिक करके उठा कर डाल देंगे केवल, और ये भी हो गया है हमारा, ठीक है। अगर बॉर्डर इसके अंदर होता, मैं फिर भी इसके अंदर बॉर्डर क्लिक करके ये क्लिक करा, अब मुझे इसके अंदर वाइट बॉर्डर डालना है तो मैं इसमें राइट क्लिक कर दूंगा, मेरा बॉर्डर भी फिल हो चुका है। बॉर्डर को थोड़ा सा, उम, इसको बढ़ाना है बॉर्डर को, तो आप बॉर्डर को यहाँ पे इजीली ये बढ़ा सकते हैं जितना चाहिए होगा आपको। ये लीजिए, ठीक है, ये हो गया। अब, अब मैं इसके अंदर टेक्स्ट आपके डाल लेता हूँ, जिससे आपको समझ में आए कि पूरा ही डिज़ाइन हो जाएगा आपका। मैं ये करता हूँ, ये एक लोगो है तो मैंने लोगो को सिंपल लिख लिया, ये टेक्स्ट लिया, क्लिक करा मैंने जस्ट और पेस्ट किया, ये लोगो आ गया हमारा। अब लोगो को मैं यहाँ पे छोड़ता हूँ और इसमें भी सेम वही चीज़, अगर आपको ग्रेडेशन डालना है तो ग्रेडेशन डाल दीजिए, अदरवाइज क्लिक, क्लिक करेंगे तो आप कलर आ जाएगा। यहाँ से आपका बोल्ड करना है तो बोल्ड कर दीजिए, यहाँ से बी पे, यहाँ से आपका टेक्स्ट चेंज करना है तो यहाँ से टेक्स्ट जो भी आपके सिस्टम में पड़े हुए होंगे, जो भी आपके सिस्टम में टेक्स्ट होंगे वो यहाँ पे शो कर देगा, आप उसे इजीली डाल पाएंगे टेक्स्ट को। ये यहाँ से अगर आप कॉर्नर से, इस कॉर्नर से, चाहे वो शेप हो या इमेज हो, अगर कॉर्नर से आप, अ, स्ट्रेच करेंगे तो ये इवन शेप में जाएंगे, अदरवाइज आप इधर से इसको स्क्वीज कर देंगे, ठीक है। तो वो ज़्यादा स्क्वीज ना करें क्योंकि शेप बिगड़ के ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है, वो डिज़ाइनिंग के अंदर कभी भी एक अच्छा इफेक्ट नहीं डालती। मैं फ़िलहाल बाकी चीज़ें भी ट्वेंटी परसेंट ऑफ है कॉपी करता हूँ और यहाँ पर क्लिक करके कंट्रोल we करा, अब ये आ गया हमारा। अब मैं इसको यहाँ पे करके एंटर करा, यहाँ पे सिलेक्ट करके एंटर करा, अब ये आ गया, ठीक है। अब इसको सेंट्रलाइज करने के लिए यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे भी ऑप्शन दिया हुआ है, जैसा हमारा एम एस ऑफिस वगैरह में दिया हुआ था, सेंट्रलाइज कर लिया। अब देखिए, अब इसमें यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट तो है बड़ा और अप टू और ऑफ स्मॉल में है, तो इसको करने के लिए अभी फ़िलहाल मैं आपको परसेंटाइल तो ऊपर है हमारा, गलती कर दी मैंने थोड़ा, ये हो गया, ठीक है। अब इसे मैं बोल्ड करने के लिए कंट्रोल ए करा, सिलेक्ट हो गए। जब आप ए, ये मैं एक बार दोबारा बताता हूँ, आप इस पर सिलेक्ट करेंगे, ए पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे जब ये कर्सर ब्लिंक कर रहा होगा तो कंट्रोल ए करेंगे तो ये टेक्स्ट सिलेक्ट होगा। अगर ये नहीं होगा तो पूरा ये बाहर का भी यहाँ आपका सिलेक्ट हो जाएगा। अब जैसे अब आपका ये सिलेक्ट नहीं, केवल आपने ऐसे सिलेक्ट करा होगा, कंट्रोल ए करेंगे ना तो ये सभी सिलेक्ट हो जाएंगे। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जब आप टेक्स्ट को सिलेक्ट करना चाहते हो तो टेक्स्ट टूल को लें और उसको जब ये ब्लिंक आए तब कंट्रोल ए करें। अब इसको आप बी से करेंगे तो ये बोल्ड हो जाएगा। इसके अंदर अगर आपको अब ये टेक्स्ट, क्योंकि मुझे दो जगह एक छोटा चाहिए टेक्स्ट, एक बड़ा चाहिए, नीचे ऑफ जो है मुझे स्मॉल में चाहिए और जो ट्वेंटी परसेंट है वो लार्ज साइज में चाहिए, तो इसमें सेलेक्ट करके कंट्रोल के करूँगा तो ये ब्रेक कर देता है। अब ये अलग पार्ट हो गया, ये अलग पार्ट हो गया, मतलब कि एक इन्हें रो वाइज डिवाइड कर देता है। अगर मैं अब दोबारा से के करूँगा तो ये ट्वेंटी को और इसको सेपरेट कर दे, कंट्रोल के किया तो अब ये देखिए ये, ये सब, ये टू अलग, ये सब, ये अलग अलग हो जाएंगे, ठीक है। मैं वापस जाता हूँ, ठीक है। और अगर इनको एक साथ जोड़ना है, पहले मैंने ट्वेंटी सेलेक्ट करा, फिर शिफ्ट के साथ ऑफ सेलेक्ट करा, अब ये दोनों सेलेक्ट हो गए। अब कंट्रोल के साथ अगर मैं एल दबाता हूँ तो ये एक साथ ऐड हो जाएंगे। अब ये एक सिंगल हो चुके हैं, ठीक है। ये भी आपका बहुत ज़्यादा जगह यूज़ होगा। तो अब मैं जस्ट ए पे जाता हूँ और इसे नीचे एंटर मार के ऑफ को कर देता हूँ, और जब ये नीचे आ जाता है तो इसको मैं के प्रेस कर देता हूँ कंट्रोल के साथ के। तो अब मैं इसके ऑफ को स्मॉल कर पाऊँगा और ट्वेंटी परसेंट को बड़ा कर पाऊँगा, ठीक है। अब इन दोनों को सिलेक्ट करके मैं एक साथ सी करूँगा तो ये सेंट्रलाइज हो जाएंगे, ये ऑलरेडी सेंटर है। अब इसे सिलेक्ट करके मैं नीचे के कॉर्नर से इसे ऊपर को स्ट्रेच करूँगा तो ये इसकी पोजीशन में आ जाएगा। अब इसके अंदर अगर मैं इन दोनों को सिलेक्ट करा हुआ, ठीक है, अब मुझे इसके सेंट्रलाइज करना है तो मुझे कंट्रोल जी करना पड़ेगा। कंट्रोल जी से ये एक साथ ग्रुप हो जाएंगे, ये एक साथ ग्रुपिंग में आ जाएंगे, ठीक है। अब वापस अनग्रुप करना हो तो राइट क्लिक करके आप अनग्रुप कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। अब यहाँ पे सिलेक्ट करा, शिफ्ट के साथ मैंने इस इमेज को सिलेक्ट करा, अब मुझे इसके सेंटर में चाहिए तो सी करा प्रेस, ये हो जाएगा आपका हॉरिजॉन्टली सेंटर, और वर्टिकल सेंटर चाहिए तो ई प्रेस करेंगे तो आपको वर्टिकली सेंटर हो गया, बिल्कुल सेंटर में आ चुका है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे को बाकी का टेक्स्ट भी मैं फटाफट डाल देता हूँ, ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी नहीं तो ये होगी, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसे ये करता हूँ, होम फॉर सेल को ही मैं दो जगह डिवाइड करता हूँ, बस ये करा, इसको कंट्रोल टेक्स्ट सिलेक्टेड है, सिलेक्ट ऑल करके बोल्ड कर दिया। अब मैं जस्ट कंट्रोल के कर दूंगा, मेरे दो लाइन में टूट गया है ये। अब मैं यहाँ से होम को ड्रैग करूँगा और इसके इक्वल ले आऊँगा। इक्वल लाने के बाद यहाँ से सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे रखूँगा, स्मॉल कर दिया और थोड़ा स्मॉल कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे जब भी कभी आप डिज़ाइन करें तो ये अगर आप देखिए, आप अगर आप थोड़ा सा आगे कर देंगे तो ये उतना अच्छा नहीं लगेगा। ये पैरेलल होना चाहिए इसके, मतलब सारी चीज़ें अगर आपको पैरेलल नज़र आएंगी ना तो आपको डिज़ाइन अच्छे से व्यू होगा, लगेगा कि हाँ अच्छा है। देखिए आप, ये अलाइनमेंट होता है, ठीक है। अब इस शेप को भी अलाइन करना है तो इस सर्कल को आप सिलेक्ट करेंगे, लोगो को सिलेक्ट करेंगे, लेफ्ट कर लीजिएगा, ये अलाइन हो जाएगा। अब इसको सेंट्रलाइज कर लीजिए, सी ई, ये अब अलाइन हो गया, ठीक है। अब ये एक लाइन दी हुई है तो जस्ट मैं इसको वापस रेक्टेंगल को लूँगा और यहाँ से करके ये लीजिए वाइट ड्रॉ कर दिया, बॉर्डर को हटा दिया, बॉर्डर को हटा दिया, यहाँ पे सिलेक्ट करा, टेक्स्ट के साथ लेफ्ट क्लिक करा, लेफ्ट से अलाइन हो गया, ठीक है। इसे आप छोटा बड़ा जैसा भी इसकी विड्थ मेंटेन कर सकते हैं। ये हो गया। अब आपको देखिए ये बटन बनाना है, तो वो जो मैंने आपको बताया था कि अब इस कंडीशन में क्या है, हमारी शेप को हम कर्व नहीं करेंगे। अब मैंने जस्ट यहाँ से ड्रैग किया, इस तरह से छोड़ा, शेप टूल लिया। अब ये चारों ही कॉर्नर्स एक साथ मुझे ड्रैग करके नीचे तक लाना है, ये सर्किल हो गया हमारा, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ और मैं बताऊंगा। अब हम, हम ऑलरेडी, क्योंकि ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ऑरेंज कलर और येलो के साथ फिल कर चुके हैं। अब हमें कभी सेम कलर यहाँ पर इस वाली शेप में यूज़ करना है, किसी भी शेप में यूज़ करना है, तो आप इस शेप पे जाएंगे, एडिट में जाएंगे और कॉपी प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। यहाँ पर आपके देखिए ये आउटलाइन पेन की आ गई है, आउटलाइन कलर की आ गई है। आउटलाइन कलर और इसको करेंगे तो आउटलाइन कलर तक भी आपका, आप सिलेक्ट कीजिए कलर पे तो ये वाइट कलर से बॉर्डर दे देगा। फिल कलर, फिल कलर जो इसके अंदर का फिल कलर है, इस पर सिलेक्ट करा, ओके करा। और अब ये, ये जो जिस टाइम ये एरो बन जाए, आप उस कलर पे आप क्लिक करेंगे ना तो ये उसका बॉर्डर, और देखिए ये बिल्कुल सेम उसी उसमें आपका फिल करके रख दिया है, सही है। इसके अंदर बाद आता है आपका कॉन्टैक्ट, ये वापस मैं इसे कॉपी सेम इसी तरह से आप डाल पाएंगे, पेस्ट करता हूँ, सिलेक्ट ऑल, बोल्ड और कलर वाइट कर दिया और ये मैंने यहाँ पे डाल दिया। बस बाकी आप देखेंगे तो सारी ही चीज़ वो उसी तरह से आपकी यूज़ हुई हुई है। ये कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे लाया मैंने, थोड़ा सा यहाँ करा, और अब अगर इसे मेरे को देखिए, अब इसे तोड़ना है तो ये टू पार्ट्स में कैसे टूटेगा। अब इसे सेलेक्ट करा, कंट्रोल के करूँगा तो अब ये जो दो उसमें है टूट गया। अगर अब मैं के करूँगा तो फिर ये सेपरेट सिंगल सिंगल वर्ड को आपको क्लिक करके दे देगा, ठीक है। अब यहाँ पर करके मैं इसके टेक्स्ट को, जो कॉन्टैक्ट नंबर है उसको बड़ा कर दूंगा। यहाँ से सिलेक्ट करूँगा, एल प्रेस करूँगा लेफ्ट साइड से और इसके साथ अलाइन कर दूंगा। ये देखिए ये डिज़ाइन हो गया। अगर मैं शेप डालता, अगर इस आइकन को डालता तो ये आइकन आप बना सकते हैं, ठीक है। बाकी सब आप टेक्स्ट हैं नॉर्मली, आप अब समझ गए होंगे कि किस तरह से ये सारा ही, केवल देखिए आप मैंने रेक्टेंगल टूल और शेप टूल के थ्रू ही ये सारा कुछ डिज़ाइन कर दिया और केवल यही टूल आपके यूज़ होने हैं किसी भी डिज़ाइन में। आप मेरे कितने भी, जितने भी मैंने आप ट्यूटोरियल डाले हुए हैं, आप उसे अगर रेगुलर देखेंगे ना तो सिर्फ यही टूल यूज़ करते हैं। उसके बाद इसकी सबकी टेक्निक्स होती हैं कि किस किस तरह से आप किस जितनी जल्दी फास्ट कर पाएंगे या किस टेक्निक से कर पाएंगे, तो वो मैं इजीली आपको आ, आगे आगे बताता रहूँगा, वो टेक्निक्स आप देखते रहिएगा। बाकी जो मेरी जितने भी कुछ मैंने जो पिछले ट्यूटोरियल डाले हुए हैं उसके अंदर मेरे वॉइस ओवर नहीं किया हुआ है, तो उसमें मैं उससे आपको बताने के लिए कि किस तरह से आप करेंगे। तो देखिए जब मैं अगर कॉपी कर रहा हूँ तो कंट्रोल सी, ये नीचे की तरफ आपको बॉटम में कंट्रोल सी दिख जाएगा। स्क्रॉल अप कर रहा हूँ तो व्हील का अप डाउन और लेफ्ट क्लिक और राइट क्लिक सारी चीज़ आपको इजीली पता चल जाएगा मैंने कौन कौन से क्लिक कहाँ किए हुए हैं, और बिल्कुल इजी वे में बताया हुआ है। बस केवल यही टूल यूज़ होते हैं, इसके अलावा कोई टूल यूज़ आप करने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी। और धीरे धीरे जब आप सीख जाएंगे उसके बाद और टूलों पे आएंगे ना तो आप इजीली जल्दी से समझ पाएंगे। अभी फ़िलहाल आप इन्हीं टूलों की प्रैक्टिस कीजिएगा और जहाँ कहीं लगता है कि कुछ इशू आ रहा है वापस आप इसी ट्यूटोरियल को देख लीजिएगा तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। अगर आपने यही वाला जो ट्यूटोरियल है, ये वाला आपने इमेज जो भी मैंने ये एक सोशल मीडिया पोस्ट डिज़ाइन किया, आप इसी को पहले डिज़ाइन करके देखें। जब आपको ये चीज़ एक बार आ गई फिर आपको कभी दिक्कत नहीं होगी। तो मेरा कोई भी ट्यूटोरियल वो आराम से आप समझ पाएंगे और इजीली सीख पाएंगे। फ़िलहाल के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट ट्यूटोरियल में जिससे आपको कुछ और अच्छा सिखा सकूँ।